हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको डी फार्म सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट pharmacology, जिसका जो चैप्टर नंबर सेकेंड था peripheralnervoussystemin, दोस्तों इसके हमने पांच टॉपिक कवर कर लिए थे, जिसमें हमने कोलिनर्जिक ड्रग को कवर किया था फर्स्ट लेक्चर में, और सेकेंड लेक्चर में एंटी कोलिनर्जिक जो ड्रग्स होती हैं उनको सेकेंड लेक्चर में कवर किया था, और जो आपका थर्ड लेक्चर है एडिनर्जिक ड्रग, उसके बाद फोर्थ लेक्चर बनाया था आपका एंटी एडिनर्जिक के ड्रग के बारे में, और उसके बाद जो आपका फिफ्थ लेक्चर था न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट। तो दोस्तों अगर प्रीवियस वाले लेक्चर आपने नहीं देखे तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से उन लेक्चर्स को देख लीजिए। उसमें हमने आपके जितने भी टॉपिक्स हैं उनको बहुत अच्छे से कवर किया है और बहुत अच्छे से समझाया है, और हम आपको हिंदी इंग्लिश मिक्स में सभी नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और मेरी वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दिया करो, और अपने कॉलेज ग्रुप में भी वीडियो को शेयर कर दिया करो। अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है दोस्तों तो आप पर वन नाइन्टी नाइन रुपये का पे लगेगा, उसके बाद आप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। तो दोस्तों आज आपका lecture6 है, जिसमें आपका टॉपिक है Drugsusedinmystheniagravisinhindi, यानी Myasthenia Gravis में जो ड्रग यूज़ की जाती हैं उनके बारे में आपको बताना है कि कौन-कौन सी ड्रग Myasthenia Gravis के अंदर यूज़ की जाती हैं, यानी जो Myasthenia Gravis डिसीज़ होती है इसके ट्रीटमेंट में कौन-कौन सी ड्रग का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि Myasthenia Gravis क्या होता है। जो आपकी डिसीज़ है Myasthenia Gravis, यानी जिसमें आपको ड्रग का यूज़ करना है, तो पहले आप देख लीजिए कि Myasthenia Gravis क्या होता है। तो पीछे स्क्रीन पर देखिए, Myasthenia Gravis auto immune disorder होता है, यानी जो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है उस कारण Myasthenia Gravis होता है। जो बॉडी का इम्यून सिस्टम होता है उसके कारण हमारे जो डिसीज़ है Myasthenia Gravis, ये Myasthenia Gravis हो जाता है। और इसमें जो बॉडी की एंटीबॉडीज़ होती हैं, जो बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट होती हैं, वह जो एम और एन रिसेप्टर को नष्ट कर देती हैं। जो हमने आपको कोलिनर्जिक वाले टॉपिक में बताया था, आपके दो रिसेप्टर बताए थे हमने, एक था एम रिसेप्टर और एक था एन। यानी जो कोलिनर्जिक ड्रग हैं जिनका वर्क होता था कि सलाइवेशन को स्टार्ट करना, हार्ट रेट को कम करना, डाइजेशन को स्टार्ट करना, तो वो जो आपकी कोलिनर्जिक वाली ड्रग थी वह एम और एन रिसेप्टर पर वर्क करती थी। और इनका वर्क क्या होता है, जो एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट हैं यानी जो बॉडीज प्रेजेंट होती हैं वह एम और एन रिसेप्टर को नष्ट कर देती हैं, डिस्ट्रॉय कर देती हैं। जब एम और एन रिसेप्टर को एंटीबॉडी डिस्ट्रॉय कर देंगी तो जो एसिटाइल कोलिन होता है, जो आपका कोलिनर्जिक ड्रग के अंदर आता है, यानी जो कोलिनर्जिक वाले टॉपिक में एसिटाइल कोलिन था, वह अपना वर्क एम और एन रिसेप्टर पर ज़्यादा नहीं शो कर पाएगा, क्योंकि जब रिसेप्टर कम हो जाएंगे तब वह बाइंड ज़्यादा नहीं हो पाएगा, तो जिससे हमारा डाइजेशन जल्दी स्टार्ट नहीं होगा, सलाइवेशन स्टार्ट नहीं होगा और जितने भी बॉडी के फंक्शन होते हैं वह प्रॉपर रूप से नहीं हो पाएंगे। तो Myasthenia Gravis एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। इसमें जो बॉडी की एंटीबॉडीज़ होती हैं वह एम एंड एन रिसेप्टर को नष्ट कर देती हैं। उसके बाद जिस कारण एम एंड एन रिसेप्टर की संख्या कम हो जाती है, यानी जो एम रिसेप्टर है और जो एन रिसेप्टर है इसकी संख्या कम हो जाती है, और जिस कारण एसिटाइल कोलिन जो रिसेप्टर पर बाइंड नहीं हो पाता है। अभी हमने आपको बताया कि जो एसिटाइल कोलिन है वह एम और एन रिसेप्टर पर बाइंड होता है, और जब एम रिसेप्टर और एन रिसेप्टर की संख्या कम हो जाएगी तो एसिटाइल जो कोलिन होगा वह एम और एन रिसेप्टर पर अच्छे से बाइंड नहीं कर पाएगा। उसके बाद एसिटाइल जो कोलिन होता है उसके फंक्शन जो होते हैं वह पूर्णतः नहीं हो पाएंगे। जो एसिटाइल कोलिन के फंक्शन थे, यानी सलाइवेशन स्टार्ट करना, हार्ट रेट को कम करना, डाइजेशन को स्टार्ट करना, तो जो एसिटाइल कोलिन के फंक्शन होते हैं वह पूर्णतः नहीं हो पाएंगे। और उसके बाद इस डिसीज़ में मसल्स वीक हो जाएंगी। जो बॉडी की मसल्स होती हैं वह वीक हो जाती हैं। Myasthenia Gravis के अंदर क्या होता है, जो बॉडी की मसल्स होती हैं वह वीक हो जाती हैं और मसल्स जो होती हैं उनका प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पाता है, यानी जो मसल्स हैं उनका प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पाता है और बॉडी की जितनी भी मसल्स होती हैं वह वीक हो जाती हैं, प्रॉपर अपना वर्क नहीं कर पाती हैं। तब जब बॉडी की जो मसल्स होती हैं वह प्रॉपर जब अपना वर्क नहीं कर पाती हैं तो इस डिसीज़ को कहा जाता है Myasthenia Gravis. और इसके अंदर जो आपका टॉपिक है यानी drug used in Myasthenia Gravis, यानी Myasthenia Gravis को ट्रीट करने के लिए कौन-कौन सी ड्रग का यूज़ किया जाता है, इसको हमने लिखा है। तो इसमें पहला क्या लिखा हुआ है, एंटी कोलिन स्ट्रेस। जो कोलिन स्ट्रेस था उसके अपोजिट यानी एंटी कोलिन स्ट्रेस। आपने अगर प्रीवियस वाले टॉपिक नहीं देखे हैं दोस्तों तो पहले आप जो प्रीवियस वाले टॉपिक अच्छे से देख लेंगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और हम जो आपको बता रहे हैं वो आपको अच्छा भी समझ में आएगा। और उसके बाद अगर आपको नोट्स चाहिए आप दोस्तों चैनल से तैयार करें। अगर आपको अच्छे लगते हैं नोट्स तो आप मेरे ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, उसमें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट ज्वाइन हो चुके हैं। अगर आपको ज्वाइन होना है तो आप वन नाइन्टी नाइन रुपये का उस पर फ़ोन पे करके आप स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए, आप ग्रुप में ऐड हो जाओगे। तो एंटी कोलिन स्ट्रेट ड्रग कौन सी है, पीडीओ जो आपकी पिडियोस्टिग्मिन जो ड्रग है वह आपकी एंटी कोलिनस्ट्रेज में यूज़ की जाती है। और उसके बाद इम्यूनोसप्रेशन, यानी जो इम्यून सिस्टम है उसको सप्रेस करने के लिए कौन सी ड्रग का यूज़ किया जाता है, जिसमें आती है साइक्लोस्पोरिन। साइक्लोस्पोरिन जो ड्रग होती है और इस, इसमें आती है एजिथ्रोप्रिन। एजिथ्रोप्रिन ड्रग आ जाती है इम्यूनोसप्रेशन में, इसका यूज़ किया जाता है। फिर जो आपका थर्ड क्लास है इम्यूनो एब्जॉर्प्शन, यानी इम्यूनो एब्जॉर्प्शन क्या होता है, इस मेथड के द्वारा एंटीबॉडी को नष्ट किया जाता है। जो एंटीबॉडी एम और एन रिसेप्टर को नष्ट कर रहे थे यानी डिस्ट्रॉय कर रहे थे, तो इस मेथड के द्वारा उन एंटीबॉडीज़ को जो है डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों क्या आता है आपका, यानी जो एसिटाइल कोलिन को वर्क करने से रोकते हैं, जो एंटीबॉडीज़ जो होते हैं जो एसिटाइल कोलिन के वर्क को करने से रोकने का वर्क करते हैं, उन एंटीबॉडीज़ को इस मेथड के द्वारा डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। और फोर्थ आपका मेथड आता है प्लाज्मा एक्सचेंज, यानी it help to remove the abnormal antibodies. जो एबनॉर्मल एंटीबॉडीज़ हैं उनको डिस्ट्रॉय करने में, यानी जब प्लाज्मा एक्सचेंज हो जाएगा तो एंटीबॉडीज़ एक्सचेंज हो जाएंगी, बदल जाएंगी। तो इस प्रकार से दोस्तों जो Myasthenia Gravis है उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। बहुत छोटा सा टॉपिक था, हमने बहुत छोटी वीडियो में कवर किया है और दोस्तों आपको हमने अच्छे से बताया। आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। एक बार दोबारा से रिवीजन करा देते हैं और दोस्तों उसके बाद हम आपका next topic local anaesthetic complete कराएंगे। जैसे Myasthenia Gravis क्या था, यानी मसल्स जब वीक हो जाती हैं तब Myasthenia Gravis हो जाता है। अगर कोई प्रॉपर रूप से अगर कोई डेफिनेशन पूछता है तो आप बताएंगे कि जब मसल्स वीक हो जाती हैं बॉडी की तो Myasthenia Gravis हो जाता है। मसल्स का प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पाता है, जो हमारी बॉडी के एंटीबॉडीज़ होती हैं वह एम और एन रिसेप्टर को डिस्ट्रॉय कर देती हैं और जिस कारण जो एसिटाइल कोलिन है वह अपना प्रॉपर वर्क नहीं कर पाता है और Myasthenia Gravis डिसीज हो जाती है। और इसमें जो ड्रग है पिडियोस्टिग्मिन हो गया, साइक्लोस्पोरिन हो गया, एजिथ्रोप्रिन ड्रग हो गई। और इसमें कुछ मेथड्स होते हैं जैसे इम्यूनो एब्जॉर्प्शन बताया मेथड, प्लाज्मा को एक्सचेंज करने वाला मेथड बताया। तो इस प्रकार से इस डिसीज़ को ट्रीट कर लिया जाता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों।